हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की वीडियो में हमारे पास है यूपी बोर्ड class 10th के संस्कृत का मॉडल पेपर। दोस्तों, इसके पहले मैंने जितनी भी वीडियोस डाली हैं सब में आपको यही बताया है कि जो भी मॉडल पेपर होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। सो प्लीज़ मॉडल पेपर को आप शुरू से लेकर एंड तक देखा कीजिए, क्योंकि यही आपके बोर्ड परीक्षा की नींव है। यहीं से आपको आपके बोर्ड परीक्षा का जो बेस है मिल जाएगा कि किस टाइप से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, अधोलिखित गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित अनुवाद कीजिए। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, सबसे पहले संदर्भ लिखना है कि किस पाठ का ये है, इस पाठ का नाम लिखना है और उसके बाद इसका हिंदी अनुवाद करना है। अनुवाद आप लोग जानते हैं, ट्रांसलेशन जिसे आप बोलते हैं, इंग्लिश टू हिंदी हिंदी होता है, उसी तरह संस्कृत टू हिंदी से आपको कन्वर्ट करना है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इधर मिलेगा, ये है दूसरा क्वेश्चन। और दूसरा है, निम्नलिखित पाठों में से किसी एक पाठ का सारांश हिंदी में लिखिए। सारांश आप लोग जानते हैं, जिसे आप बोलते हैं समरी इंग्लिश में, तो आपको समरी लिख देनी है हिंदी में। चार नंबर का क्वेश्चन है, चार नंबर कितनी आसानी से मिल जा रहे हैं। देखिए समरी ही आपको याद करना है और आपको आसानी से मिल जाएंगे। अगर आपको सारांश नहीं आ रहा है तो आपको इसके नेक्स्ट पेज पर मिल जाएगा, ये क्वेश्चन अथवा में दिया हुआ है। सारांश नहीं आ रहा है तो यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यहाँ पर आपसे छः क्वेश्चन पूछे गए हैं, का, खा, गा, घा, अंगा और चा। तो च-, अगर आपको इसमें से चार क्वेश्चन के आंसर आ रहे हैं तो आपको ये वाला कर लेना है, क्योंकि अगर आप सारांश लिखेंगे तो आपको एक पेज पूरा लिखना पड़ेगा और अगर आप इसे करेंगे तो चार क्वेश्चन का आंसर चार अक्षरों में देकर ही चार नंबर आप बड़ी आसानी से पा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, अधोलिखित श्लोकों में से किसी एक श्लोक की ससंदर्भ सहित हिंदी व्याख्या कीजिए। जैसे अभी आपने देखा संदर्भ सहित इसमें आपको पीछे वाले क्वेश्चन में हिंदी अनुवाद करना था, ठीक उसी प्रकार आपको यहाँ पर पोयम दी गई है, भाषम पश्यति यद्देन यथा ब्रूहि पुनर्वचः। तो ऐसे आपको श्लोक दिया गया है दो, जो भी आपको आ रहा है दोनों में से एक का ही आपको संदर्भ लिखना है, हिंदी में अनुवाद करना है या व्याख्या जिसे आप बोलते हैं। सात नंबर का क्वेश्चन है, दो ही चीज़ों में सात नंबर आसानी से मिल जाएंगे आपको। यहाँ पर इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित सूक्तियों में से किसी एक सूक्ति की ससंदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। देखिए ये जो यहाँ पर आपको दिया गया है श्लोक, इसी में से सूक्तियाँ बनती हैं। जो श्लोक है इसकी आधी लाइन आपको दे दी जाती है और उसका जो मतलब है आपको बहुत ही लंबा समझाना पड़ता है। तो अगर सूक्तियों को, अगर आपको सूक्तियों का संदर्भ और व्याख्या है, यानी सूक्ति ये वाली किस लेसन से ली गई है, इन तीनों में कोई भी एक सूक्ति और इसकी व्याख्या क्या है, अगर आप ये समझा पा रहे हैं तो तीन नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। एक ही दोनों एक ही चीज़ है, इसमें आपको कम से यानी आपको इसमें थोड़ा लिखना पड़ता है, इसमें ज़्यादा लिखना पड़ता है। नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन अपना देखते हैं, अधोलिखित श्लोकों में से किसी एक श्लोक का संस्कृत में अर्थ लिखिए। देखिए तीनों में आपको लगभग एक ही चीज़ मिल रही है। ये है सात नंबर का, यहाँ पर आपको अर्थ लिखना है और व्याख्या करनी है सात नंबर। इसी में का एक अंश है सूक्ति, इसमें आपको तीन नंबर मिल रहा है। और इसी श्लोक में का एक अंश है ये, इसमें आपको ये भी श्लोक ही दिया है, इसमें आपको केवल अर्थ लिखना है तो आपको पाँच नंबर मिल रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसीलिए कहते हैं कि संस्कृत में लोगों का परसेंट ज़्यादा बनता है। अब देखिए एक ही जगह से तीन तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सत्रह सत्रह या बारह बारह नंबर के, तो परसेंट तो आपका बनेगा ही। थोड़ा आपको पढ़ना है, थोड़ा भी अगर आपने पढ़ा है तो आप eighty five eighty five plus बढ़िया आसानी से पा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं छठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित पात्रों में से किसी एक पात्र की चारित्रिक विशेषताएं लिखिए। महात्मना संस्मरणानि पाठ के आधार पर महात्मा गांधी का कारुणिक, महात्मा गांधी का मतलब चरित्र चित्रण करना है और कारुणिको जीमूत वाहना पाठ के आधार पर जीमूत वाहन का। देखिए जीमूत वाहन जी जो हैं बहुत ये आते हैं, इन्हें आप जरूर पढ़ लीजिएगा, ये हर बार आता है लगभग लगभग, और गांधी जी भी इंपॉर्टेंट हैं बट ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इधर देखते हैं, सातवां क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, यहाँ पर तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं, तीन नंबर है, एक क्वेश्चन पर एक नंबर। महात्मना कुत्र जन्मे लेभ्या, धूम न्यायन महात्मना कुत्र गता, यानी छः क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन से पूछे गए हैं जिसमें से आपको तीन का आंसर देना है। एक एक शब्द में अगर आप देंगे तब भी आपको तीन नंबर मिल जाएंगे। नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। विद्यालय से निरीक्षका नाम का आसित, हाँ ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक। यहाँ पर आपको विद्यालय जो महात्मा गांधी का विद्यालय था उसमें जो निरीक्षक आए थे उनका क्या नाम था, मेरे हिसाब से गाइल से शायद नाम था, जो भी हो आप देख लीजिएगा एक बार। फिर नागानंद से रचयिता कास्ति, ये भी आता है। एक ये नागानंद आता है, एक और कोई आता है ऐसे ही क्वेश्चन करके, दो बहुत ही आता है, इसे आप पढ़ लीजिएगा, ये वाला जरूर पढ़ लीजिएगा, और ये भी आता है बोर्ड एग्जाम में। नेक्स्ट है पित्रादेशा का सनाम संधि विच्छेद कीजिए, यानी संधि का विच्छेद करना है, पितृधन आदेशा, और उसके बाद संधि का नाम लिखना है। आयादि संधि का सूत्र लिखिए। आयादि संधि का ऐसे होता है, क्या कहते हैं इसका, यण संधि का इको यणिच होता है, गुण संधि का आदगुणा होता है, वैसे आयादि संधि का क्या होता है सूत्र, इसे आपको लिखना है। नेक्स्ट है आया आ के बाद ए आने पर क्या संधि होगी। ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, आया आ के बाद ए आने पर क्या संधि होगी, ये सब आप लोगों को आना चाहिए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है अगर बताऊं, मैं बताऊं तो। अगर आप लोगों को इसके सॉल्यूशन पेपर चाहिए तो कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि आने वाले समय में ये भी आपको मिल सके। अब इसके बाद देखिए इधर कुछ क्वेश्चंस हैं और इधर आपको मिल जाता है, यानी विभक्ति मिल जाता है, वचन मिल जाता है, जिसे आप धातु रूप शब्द रूप यही सब कहते हैं। तो यहाँ पर यहाँ तक आपको दिया गया है धातु रूप शब्द रूप। अब यहाँ से आपको मिल जाता है समास। शूलपाणि में कौन सा समास है, तो बहुव्रीहि, तत्पुरुष, द्वंद्व, अव्ययीभाव। अगर आपने अभी तक समास नहीं पता है कि क्या होता है समास, चैनल पर ऑलरेडी वीडियो पड़ी हुई है, यूट्यूब पर सर्च करना है समास और ब्रैकेट में लिख देना है Ankur yadav या Ankur yadav समास इतना लिख देंगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और पेपर में आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, अधोलिखित में किसी एक वाक्य का वाच्य परिवर्तन कीजिए। अगर आप नहीं जानते हैं तो वाच्य परिवर्तन की भी वीडियो मैंने डाली हुई है। आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी वीडियो की, अगर आप वहाँ से चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं या फिर आप जैसे मैंने बोला यूट्यूब पर सर्च करके मेरा नाम डालकर देख सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है संस्कृत में अनुवाद कीजिए। ठीक, तो इसकी भी वीडियो बनी हुई है, मतलब बहुत सारी वीडियोज पड़ी हुई हैं यूट्यूब पर मेरी तरफ से, मैंने बनाई हुई है, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। इसकी भी वीडियो देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। और फिर यहाँ पर आठ वाक्य लिखना है संस्कृत में, निबंध जिसे आप बोलते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका यहाँ पर ये वाला, अधोलिखित में किसी चार शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए। तो ये क्वेश्चन हो गए, इतने क्वेश्चन हैं। I hope सारे क्वेश्चन आसान हैं। और जो भी वीडियोज आप देखना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से देख सकते हैं या फिर सर्च करके यूट्यूब चैनल पर मेरे देख सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके यार जरूर बताइएगा। मैं मिलूंगा आपको इसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।